नीट विवाद को लेकर supreme court का एनटीए को नोटिस, कहा 0.001% भी गड़बड़ी हुई है तो एक्शन ले, बच्चों की मेहनत को नहीं भूल सकते। मामले में 8 जुलाई को अगली सुनवाई। नीट परीक्षा में धांधली के खिलाफ जंतर मंतर पर आपका प्रदर्शन। आप विधायक राखी बिरला ने मोदी सरकार पर बोला हमला, कहा चौथी पास राजा की सरकार को नहीं है बच्चों के भविष्य की चिंता। अग्निवीर योजना को लेकर आप सांसद संजय सिंह ने bjp को घेरा, कहा अग्निवीर बनाकर आपके पेट और सीने दोनों पर ही किया जा रहा है प्रहार, कहा संसद में उठाएंगे पेपर लीक का मुद्दा। आप सांसद स्वाति मालीवाल का इंडिया गठबंधन के नेताओं को पत्र, सीएम हाउस में बदसलूकी मामले में मांगा सपोर्ट, मुलाकात के लिए मांगा वक्त। सेबी दफ्तर प्रदर्शन करने पहुंचा विपक्ष, चुनावी नतीजों के दिन स्टॉक मार्केट गिरने को लेकर स्टॉक मार्केट में बड़े घोटाले के लगाए आरोप। टीएमसी सांसद ने मांगा pm modi और गृह मंत्री अमित शाह से इस्तीफा। शरद पवार के पोते व एनसीपी शरद गुट के विधायक रोहित पवार का दावा, पार्टी के संपर्क में बताए एनसीपी अजित गुट के 19 विधायक, कहा मानसून सत्र के बाद बदल सकते हैं पाला, दादा शरद करेंगे फैसला। pm modi के वाराणसी दौरे को लेकर कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश हमलावर, गंगा नदी से लेकर शोषण के मामले तक pm modi से जयराम रमेश ने पूछे 9 सवाल। कांग्रेस ने pm modi को दिया खुला चैलेंज, वायनाड से प्रियंका गांधी के उपचुनाव लड़ने को लेकर कहा मोदी जी भी आए वायनाड से चुनाव लड़ने, उन्हें कौन रोक रहा है। कांग्रेस सांसद rahul gandhi ने bjp पर बोला हमला, कहा bjp का अयोध्या में हारना एक सीधा संदेश है कि bjp ने जो नफरत की राजनीति फैलाई है उसे स्वीकारा नहीं जाएगा। लोकसभा विधानसभा चुनावों में करारी हार के बाद ईवीएम पर भड़के पूर्व मुख्यमंत्री जगनमोहन रेड्डी, मतपत्रों के इस्तेमाल पर दिया जोर। स्वीडन के थिंक टैंक सिप्री की रिपोर्ट के मुताबिक भारत के पास अब पाकिस्तान से ज्यादा परमाणु हथियार, पाकिस्तान के साथ ही चीन पर हमले में सक्षम हथियारों पर जोर। ब्रिटेन में पीएम ऋषि सुनक की पार्टी के सांसद मार्को लोंगी अपने ही बयान में फंसे, pm modi के खिलाफ और कश्मीर की आवाज बनूंगा को लेकर जारी लेटर पर अब अपने ही देश में हो रही फजीहत। नेपाल में चीनी तस्कर के पकड़े जाने के बाद चीन ने अपने नागरिकों को भारत की सीमा से दूर रहने की दी चेतावनी, वीजा लेने के बाद ही भारत जाने के दिए निर्देश। नाटो प्रमुख की टिप्पणी पर रूस ने दी कड़ी प्रतिक्रिया, नाटो चीफ के बयान को बताया भड़काऊ। नाटो चीफ जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने सदस्य देशों को रूस के खिलाफ परमाणु हथियार तैनात रखने के दिए हैं निर्देश। बाइडेन जिनपिंग के बाद अब पुतिन करेंगे वियतनाम का दौरा, अमेरिका ने जताई आपत्ति, कहा किसी भी देश को पुतिन को उनके आक्रामक युद्ध को बढ़ावा देने का मंच नहीं देना चाहिए।
एफटीए के कारण 210% बढ़ा यूएई से सोने और चांदी का आयात, 10 अरब डॉलर के पार पहुंचा कारोबार। जुलाई में पेश होने वाले पूर्ण बजट में खपत बढ़ाने के लिए कर दरें घटा सकती है सरकार, सरकारी खजाने को होने वाले नुकसान की होगी भरपाई। इंडियन फुटबॉल फेडरेशन ने भारतीय मेंस फुटबॉल टीम के मुख्य कोच इगोर स्टीमैक को हटाया। 2019 में बनाए गए थे हेड कोच, 2023 में SAFF championship और इंटरकॉन्टिनेंटल कप जिताया। सोनाक्षी की 22 जून को सगाई, 23 को रिसेप्शन। शादी में शरीक हो रहे मेकअप आर्टिस्ट का दावा, सलमान को गया पहला कार्ड। मिर्जापुर के फैंस के लिए बड़ी खुशखबरी, 20 जून को मिर्जापुर के सीजन 3 का ट्रेलर होगा रिलीज, 5 जुलाई को सीरीज होगी आउट।